हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम class 5th की बुक our world का Chapter 5 Oceans को पढ़ेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो शुरू करते हैं। चैप्टर है आपका Oceans. Oceans, Oceans कहते हैं महासागरों को, तो चैप्टर का नाम है महासागर। Oceans are the largest reservoir of water on earth. Reservoir कहते हैं पानी के स्रोत को। Oceans यानी कि महासागर अर्थ पर पानी का सबसे लार्जेस्ट यानी कि सबसे बड़ा स्रोत है। Saline water bodies are located all around the continents. Saline कहते हैं खारे पानी को, इट मीन्स नमकीन पानी को। नमकीन पानी के स्रोत यानी कि नमकीन जल के स्रोत continents यानी कि महाद्वीपों के चारों तरफ स्थित हैं। Approximately two thirds of the surface of our earth is covered with oceans. लगभग अप्रोक्सीमेटली इट मीन्स लगभग हमारी अर्थ का 2/3 सरफेस यानी कि जो सतह है वो ओशियन से कवर है, ढकी हुई यानी कि पानी से ढकी हुई है। It is for the reason, और यही कारण है that from space our planet यानी कि earth looks like a blue ball, कि अंतरिक्ष से देखने पर हमारी पृथ्वी नीले रंग की बॉल की तरह दिखाई देती है। Continents divide this water body into Pacific, Atlantic, Indian, Southern and Arctic Ocean. Continents ये जो महाद्वीप हैं ये इस विशाल जल स्रोत को किस किस में बांटते हैं? इसी से पैसिफिक, अटलांटिक, पैसिफिक यानी प्रशांत महासागर, अटलांटिक, इंडियन यानी कि हिंद महासागर, सदर्न दक्षिणी महासागर और आर्कटिक महासागर में बांट देते हैं। इट मीन्स इसी जल समूह से ये सभी महासागर बने हैं। These five oceans are the extension of one vast boundless water body. ये पांच महासागर वास्तव में एक ही जल समूह का विस्तार हैं। Oceans एंड सीज यानी कि महासागर और समुद्र। Seas are a part of oceans. समुद्र सागरों का ही एक पार्ट है। सी और ocean water touch the coastal areas of continents. सागरों का या फिर समुद्रों का पानी कोस्टल एरियाज यानी कि जो continents हैं उनके तटीय क्षेत्रों को टच करते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि the water of Indian Ocean that joins the western coast of India is called Arabian Sea. Example के लिए जैसे कि इंडियन ओशियन का पानी इंडिया के वेस्टर्न कोस्ट को यानी कि पश्चिमी तट को छूता है, जिसे अरेबियन सी कहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चित्र में यह है अटलांटिक ओशियन, यहाँ पर इंडियन ओशियन है, यह है Pacific Ocean. Caribbean Sea is the water of Atlantic Ocean. जो कैरेबियन सी है वो अटलांटिक ओशियन का ही पानी है, इट मीन्स उसी से बना है। Which touch the coastal areas of middle and southern America, जो कि मिडिल और सदर्न अमेरिका के कोस्टल एरियाज को टच करता है। Mediterranean Sea, Arabian Sea and Tasman Sea.
Oceans play an important role in defining climate and weather on earth. महासागर पृथ्वी पर मौसम और जलवायु को डिफाइन करने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। When the sun shines over the oceans, जब सूर्य ओशियन यानी कि महासागरों के ऊपर चमकता है, then millions litres of water vaporize to form clouds. तब लाखों लीटर पानी वाष्प के रूप में बादल बनाता है। This water falls back to the earth in the form of rain और स्नो। और यही पानी फिर वापस से पृथ्वी पर बारिश या फिर बर्फ के रूप में आ जाता है। Rivers and streams take water back into the oceans. नदियां और जो जलधाराएं हैं वो पानी को वापस से समुद्र में ले जाती हैं। This way water cycle is completed. और यही जल चक्र होता है और इस तरीके से जो जल चक्र है वो कंप्लीट होता है। Oceans are a huge store of marine life and vegetation. सागर जल में रहने वाले जीव और वनस्पतियों का एक बहुत बड़ा स्टोर है। They provide nutrients to plants and animals. वे जानवरों को और पौधों को न्यूट्रिएंट्स यानी कि पोषक तत्व प्रदान करते हैं। दैट लिव इन वाटर, जो कि पानी में रहते हैं। This influences the environment of the earth. और ये जो है ये सब चीज़ें अर्थ को प्रभावित करती हैं, यानी कि जो अर्थ का पर्यावरण है उसे प्रभावित करती हैं। The ancient youngest to very small and huge marine life live in the ocean. संसार के सबसे प्राचीन, सबसे युवा या फिर सबसे छोटे और सबसे बड़े जीव महासागर में रहते थे। Out of these is blue whale, और इनमें से ही एक है blue whale, the largest animal, जो कि सबसे बड़ा जानवर है, एनिमल है। While plankton is a tiny one, और जबकि जो प्लैंकटन है एक छोटा जीव है, यानी कि सबसे छोटा जीव है। That also lives in this world, वे भी इसी वर्ल्ड में रहते हैं। These very small plants release oxygen while manufacturing their food. और ये छोटे छोटे पौधे जब अपना भोजन बनाते हैं तो उस समय ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, यानी कि ऑक्सीजन छोड़ते हैं। Only due to this oxygen, और इसी ऑक्सीजन के कारण life started on this planet, इस प्लेनेट पे यानी कि इस ग्रह पर जीवन शुरू हुआ। Today these plants give half of the earth's oxygen, और आज ये प्लांट जो हैं पृथ्वी की आधी ऑक्सीजन को प्रदान करते हैं, यानी पृथ्वी को हाफ ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। Now we will learn about resources from oceans. हमें महासागरों से कौन कौन से रिसोर्सेज मिलते हैं। First one is salt on earth, पृथ्वी पर नमक, यानी कि जो पृथ्वी पर नमक मिलता है वो हमें महासागरों से मिलता है। Salt is a part of our body, नमक हमारे बॉडी का एक हिस्सा है। Even our tears are saline, बल्कि हमारे आंसू भी सलाइन यानी कि नमकीन होते हैं। कैन यू इमेजिन, क्या आप कल्पना कर सकते हैं योर मील विदाउट सॉल्ट, अपने भोजन को बिना नमक के।
Marine water contains about three percent common salt. जो समुद्र का पानी होता है वो तीन परसेंट नमक रखता है, यानी कि उसमें तीन परसेंट नमक होता है। डू यू नो, क्या आप जानते हैं, if all the salt of the ocean is taken out, कि यदि महासागरों का सारा नमक बाहर निकाल लिया जाए and spread over the surface of the earth, और पृथ्वी की सतह पर उसे फैला दिया जाए, then the 152 metre deep layer of salt will be formed. तो क्या होगा, इससे एक सौ बावन मीटर गहरी लेयर यानी गहरी परत पृथ्वी पर बन जाएगी। किसकी? नमक की। Now we will learn an interesting point, history of salt. यहाँ पर हम नमक की हिस्ट्री के बारे में कुछ पढ़ेंगे। इन द ओल्डर डेज, प्राचीन समय में यानी कि पुराने समय में, the Roman soldiers were given salt as a part of their salary. Roman जो सिपाही होते थे उन्हें नमक उनके वेतन के रूप में दिया जाता था, यानी कि वेतन के एक भाग के रूप में दिया जाता था। About 700 years ago in Tibet packet of salt were used as money, it means currency. लगभग 700 साल पहले नमक के पैकेट को करेंसी के रूप में यूज किया जाता था। डू यू नो, क्या आप जानते हैं that Mahatma Gandhi symbolised salt as a form of protest, कि महात्मा गांधी ने नमक को विरोध के रूप में, विरोध के प्रतीक के रूप में यूज किया। When the British government imposed tax on salt, जब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सॉल्ट पर यानी कि नमक पर टैक्स लगाया, then Gandhi ji led an agitation and travelled up to Dandi in Gujarat. तब गांधी जी ने विरोध किया और गुजरात में डांडी तक यात्रा की। This is an important part of India's struggle for independence. यह भारत के आज़ादी के संघर्ष का एक महत्वपूर्ण पार्ट है। सेकेंड रिसोर्स है petroleum. One fifth of the world's petroleum comes from wells dug under the surface of the seas. विश्व के पेट्रोलियम का वन फिफ्थ पार्ट समुद्र के नीचे खोदे गए कुओं से प्राप्त होता है। India's biggest oil fields are in the Arabian Sea. India के सबसे बड़ा ऑयल फील्ड अरेबियन सी में है। Petroleum is an important source of fuel and energy. Petroleum fuel यानी कि ईंधन और एनर्जी का सबसे महत्वपूर्ण साधन है। नेक्स्ट है न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन इट मीन्स पोषण। The first living organism came to earth from the sea. पहला जीव पृथ्वी पर समुद्र से ही आया था। Fish, whale etcetera are sea animals. ये सभी क्या हैं? मछली, वेल एटसेट्रा ये सभी समुद्री जानवर हैं। That are sources of nutritious food, जो कि एक पोषक भोजन के प्रमुख स्रोत हैं। Next is pollution and conservation. Pollution यानी कि प्रदूषण और कंजर्वेशन संरक्षण। We get water from rivers for drinking and cultivating food. हमें पीने के लिए पानी और खाना बनाने के लिए पानी नदियों से प्राप्त होता है। The agricultural fields are irrigated by this water. खेतों में सिंचाई इसी पानी से की जाती है। Boat sailing on rivers are an important means of transport. नदियों में बोट सेलिंग एक यातायात का महत्वपूर्ण साधन है। The river Yamuna flow in Delhi. Delhi में यमुना नदी बहती है। But it's black is filthy foaming water in slowly killing all those animals that have been live is in this river for a long period of time. Delhi में यमुना नदी बहती है, उसका काला बदबूदार झाग वाला पानी जो कि इन जानवरों को धीरे धीरे मार रहा है, जो कि इस नदी में बहुत लंबे समय से रह रहे हैं। It is because of our houses, ये हमारे घरों के कारण हैं, एंड फैक्ट्रीज और फैक्ट्रियों के कारण हैं, that a lot of polluted material is discharge into rivers, कि बहुत अधिक यानी कि बहुत सारा पॉल्यूटेड प्रदूषित मटेरियल इन नदियों में छोड़ा जाता है। दिस पॉल्यूट रिवर्स, और ये नदियों को क्या करता है, पॉल्यूट करता है, प्रदूषित करता है। सोप वाटर फ्रॉम हाउसेस, घरों से साबुन का पानी, केमिकल्स फ्रॉम फैक्ट्रीज, फैक्ट्रियों से chemical, and sewage make pollute rivers, और जो सीवेज नालियों का पानी है, जो बड़े बड़े नाले हैं उनका पानी नदियों को प्रदूषित करता है। A lot of chemicals and insecticides are used in agriculture. बहुत सारे केमिकल और इंसेक्टिसाइड्स को एग्रीकल्चर यानी कि खेती में प्रयोग किया जाता है। व्हेन इट रेन्स, और जब बारिश होती है, these poisonous insecticides flow into the river, तो इसमें लगाए गए इंसेक्टिसाइड्स यानी कि जहरीले कीटनाशक ये नदियों में बह जाते हैं। And finally these rivers enter the sea, और अंत में ये नदियां जब समुद्र में प्रवेश करती हैं, and pollutes it as well, तो वहाँ के पानी को प्रदूषित करती हैं यानी कि समुद्र को प्रदूषित कर देती हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं increasing danger of pollution in ocean, oceans में पॉल्यूशन का खतरा बढ़ रहा है। इट मीन्स यहाँ पर देख सकते हैं ये शिप्स हैं, इनमें ऑयल ले जाया जाता है और जब ऑयल के टैंकर जो हैं रिस जाते हैं तो उनका जो ऑयल है वो समुद्र के पानी में फैल जाता है, जिससे समुद्र के पानी में रहने वाले छोटे-छोटे जीव हैं उनके लिए बहुत हार्मफुल होता है। तो आप इस पिक्चर से ये समझ सकते हैं। Oil producing countries send oil through oil tankers to other countries. जहाँ पर यानी कि ऑयल प्रोड्यूसिंग, जहाँ जिन देशों में ऑयल को बनाया जाता है, प्रोड्यूस किया जाता है, वे कंट्री ऑयल को टैंकर्स के थ्रू दूसरी कंट्रीज में भेजती हैं। Whenever there is any accident of these tankers, जब कभी इन टैंकर्स का कोई दुर्घटना हो जाती है, oil spills over the water covering large surface. तो क्या होता है, जो ऑयल है वो वाटर सरफेस पर बिखर जाता है और एक बहुत सारी सरफेस को कवर कर लेता है ऑफ द ओशियन, महासागर की, दस पॉल्यूटिंग इट, और इस पानी को क्या कर देता है, प्रदूषित कर देता है।
Birds floating over this water get their wings stuck in oil. अब इस पानी के ऊपर जो बर्ड्स फ्लोट करती हैं, तैरती हैं, उनके जो विंग्स हैं इस ऑयल में चिपक जाते हैं। Then after which they can not fly, और उसके बाद क्या होता है, वे उड़ नहीं पाती हैं। Fishes and other organism die of suffocation due to lack of air. जैसे कि फिशेज और अन्य जीव हैं जो कि समुद्र में रहते हैं, वहां पर सफोकेशन के कारण, इट मीन्स उन्हें सांस लेने में दिक्कत होती है और वायु की कमी के कारण वो मर जाते हैं। Pollution in sea and oceans affect even those, समुद्र में या महासागरों में प्रदूषण जो है उन चीज़ों को भी इफेक्ट करता है, प्रभावित करता है, दैट लिव फार अवे, जो कि उनसे दूर रहती हैं। यू विल आस्क हाउ, अब आप ये सोचेंगे, क्वेश्चन करेंगे कि कैसे। The answer to this question is, इस क्वेश्चन का आंसर है that the oil on the surface of the ocean evaporates. अब क्या होता है, ओशियन की सरफेस पर जो ऑयल है वो वाष्पित होता है, इट मीन्स जलवाष्प के रूप में ऊपर जाता है। And the poisonous part of it enter far, और इसका जो जहरीला भाग है वो दूर तक प्रवेश कर जाता है। एंड वाइड इन क्लाउड्स, कहाँ पर, बादलों में। व्हेन इट रेन्स, और जब बारिश होती है, देन पॉल्यूशन स्प्रेड्स, तो क्या होता है, प्रदूषण फैल जाता है। डू यू नो, क्या आप जानते हैं that pollution from the burning of oil wells in Iraq that is West Asia has reached the Himalayas, कि इराक में ऑयल के वेल्स यानी कि तेल के कुएं जलने से वेस्ट एशिया में जो प्रदूषण है वो हिमालय तक पहुंच चुका है। Now wonderful and interesting points, यहाँ पर हम कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स को देखेंगे। Mariana Trench is the deepest part of the Pacific Ocean on this earth. इस पृथ्वी पर पैसिफिक ओशियन में यानी कि प्रशांत महासागर में सबसे गहरा भाग क्या है, गहरी जगह है मैरियाना ट्रेंच यानी कि मैरियाना खाई। It is more than 11 kilometres deep, ये 11 किलोमीटर से भी ज्यादा गहरी है। The huge blue whale eats small organism, विशाल ब्लू व्हेल जो है वो छोटे छोटे जीवों को खाती है जैसे कि krill, which is only 6 centimetre long, जो कि केवल 6 सेंटीमीटर लंबा होता है। These live in huge crowds, ये जो है बहुत ही बड़े झुंड में रहते हैं। ग्रास कॉल्ड सोल, जिन्हें सोल कहा जाता है। These shoals can be 5 metres deep, ये सोल जो है वो 5 मीटर गहरी हो सकती हैं। One blue whale can eat 4000 kilogram of krills in a day, एक ब्लू व्हेल जो है वो एक दिन में 4000 किलोग्राम करील जो जीव है उन्हें खा सकती है।
The huge white shark has wide jaws. जो बड़ी विशाल वाइट शार्क है उसके चौड़े चौड़े जबड़े होते हैं। These have razor like triangular teeth. इसके जो है ब्लेड के जैसे ट्रायंगुलर दांत होते हैं। Each tooth is more than 7.5 centimetre long. उसका प्रत्येक दांत जो है वो 7.5 सेंटीमीटर से लंबा होता है। A starfish protects itself from enemy it's by detaching its organs. एक स्टारफिश हमलावर से बचने के लिए अपने अंग छोड़ देती है। न्यू ऑर्गन्स सून रिग्रेट, क्योंकि उसके नए अंग जो है जल्दी से ही उगाते हैं। तो आप देख सकते हैं ये है starfish. Now let's do something. Draw picture of whale, shark, starfish and write their characteristics. तो आप व्हेल, शार्क और स्टारफिश इनकी पिक्चर बनाएंगे और उनकी विशेषताएं लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पर ये है ब्लू व्हेल, ये क्या है, ये कौन सी फिश है, ये है स्टारफिश और ये है यहाँ पर शार्क। तो आप जो है अपने माइंड से अपने थॉट लिखेंगे इनके बारे में कि कैसी होती है, क्या खाती हैं, कितना वजन होता है, तो ये सभी चीज़ें इन फिशेस के बारे में यहाँ पर लिखेंगे। Now interesting point, natural characteristics of continents. यहाँ पर जो है continents यानी कि महाद्वीपों की विशेषताओं के बारे में हम पढ़ेंगे। First one is South America. The longest mountain range Andes is situated on this continent. इस कॉन्टिनेंट पर सबसे लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज यानी कि पर्वत श्रृंखला एंडीज जो है वो स्थित है। The world largest evergreen forest are located in Amazon basin. World के सबसे बड़े एवरग्रीन यानी कि हमेशा हरे भरे रहने वाले जंगल यहाँ के अमेजन बेसिन में स्थित हैं। An amazing animal armadillo is found here. यहाँ पर यहाँ का अमेजिंग एनिमल जो अमेजिंग जानवर है आर्माडिलो पाया जाता है। Second continent is Europe. The world's deepest tunnel is in France. World की सबसे गहरी टनल सुरंग कहाँ पर है? फ्रांस में है। रेंडियर्स आर फाउंड हेयर. यहाँ पर रेंडियर्स पाए जाते हैं। Next continent is Australia. This continent has only two countries. इस कॉन्टिनेंट पर केवल दो ही कंट्रीज हैं। कौन कौन सी? Australia and New Zealand. Kangaroo, koala and nyabuti are the animals found here. यहाँ पर कंगारू, कोयाला एंड नेम्बुटल जैसे जीव पाए जाते हैं। The biggest coral rock, the Great Barrier Reef is found here along its coast line. यहाँ पर सबसे बड़ी कोरल रॉक यानी कि मूंगे की चट्टान ग्रेट बैरियर रीफ स्थित है। Next continent is Antarctica. It is the coldest place on earth. ये पृथ्वी पर कोल्डेस्ट यानी कि सबसे ठंडा स्थान है। No human being live here. यहाँ पर कोई भी ह्यूमन बीइंग नहीं रहता है। World's two third fresh water is store here in the form of floating icebergs.
विश्व का टू थर्ड फ्रेश वाटर यहाँ पर तैरते हुए आइसबर्ग के रूप में स्टोर होता है। ओनली पेंगुइन लिव हेयर, यहाँ पर केवल पेंगुइन ही पाए जाते हैं। Next continent is Asia. The world's highest mountain peak Everest is located in Nepal. World की सबसे ऊंची पर्वत चोटी एवरेस्ट नेपाल में स्थित है, which is an on this continent, जो कि इस महाद्वीप पर है। This peak is 8848 metre high above sea level. ये जो पीक है, चोटी है, वो सी लेवल से 8848 मीटर ऊंची है। Bay of Bengal is the world's largest bay. Bay of Bengal यानी कि बंगाल की खाड़ी विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी है। Bengal tigers and lovely pandas are found on this continent. इस कॉन्टिनेंट पर बंगाल टाइगर और पांडाज पाए जाते हैं। Next continent is Africa. Lion, elephant, giraffe, mountain gorilla and zebra live here. यहाँ पर कौन कौन से एनिमल रहते हैं? शेर, हाथी, giraffe, mountain gorilla and zebra. The world's longest river Nile 6675 kilometre long is situated in this continent. यहाँ पर विश्व की सबसे लंबी नदी जिसकी लंबाई है 6675 किलोमीटर यहीं पर स्थित है, यानी कि इसी कॉन्टिनेंट पर स्थित है। The world's biggest desert Sahara is also on this continent. विश्व का सबसे बिगेस्ट डेजर्ट यानी कि रेगिस्तान सहारा यहीं पर स्थित है। Next one is North America. In the United State of America 349 kilometre long Grand Canyon Valley is located. United State of America में तीन सौ उनचास किलोमीटर लंबी ग्रैंड कैनियन वैली स्थित है। In USA the highest Monachina mountain is 10,023 metre high and it is half submerged in sea. USA में सबसे ऊंचा पर्वत मोनाकीचा जिसकी ऊंचाई है 10,023 मीटर, पृथ्वी पर सबसे ऊंचा पर्वत है जो कि सी में यानी कि समुद्र में आधा सबमर्ज्ड है यानी कि डूबा हुआ है। Next is mithun is the most powerful animal found in this continent. Mithun यानी कि मिथुन को कहते हैं गवल। मिथुन जो है सबसे शक्तिशाली जानवर जो कि इस कॉन्टिनेंट पर पाया जाता है। तो आपका ये चैप्टर था, आपने इसे बहुत ध्यान से पढ़ा होगा और आपके समझ में आ गया होगा, तो आप इसे फिर से एक बार रीड करेंगे और अच्छे से समझेंगे और दोबारा पढ़ेंगे। तो इसी के साथ आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर के question answer के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.